अफिश बेकन लेकर आया है अपरेंटिशिप तालिंग योजना SSC, HSC पास्टुडेंट्स और ग्रेजुएट स्टुडेंट्स के लिए तालिंग ग्राफिक डिजाइनिंग वर्ग और और एंट्री वर्ग पर निसुल खुव्यावसाइद तालिंग दीजाएगी रोजगार के लिए रुची रख्टे युवाव को खास नियोता, 100% प्लेश्मेंट सहाई, 90 दिन तक मुफ्त तालिंग दीजाएगी साथी बड़ोदा के युवाव के लिए खास मोका, ओफिस बिकन में 250 वेकंसीज में, ओडर एंट्री, डेटा एंट्री और ग्राफिक्स जॉप के लिए कॉन्टेक्ट करें आफिस बिकन हरी बक्ती रानिश्वर बवन, अपोजिट रानिश्वर महादेव मंदिर वाश्ना भाइगी रोड़, SSEHS ची पास और ग्रेजुएट युवाव को पहला मुका, आकशक पगार और इंसेंटिव पाने के लिए जल्द ही मुलाकातले आफिस बिकन की ज़्यादा जानकारी के लिए कॉंटेक करें 9638315550 और 9913349892 नमस्कार ICB न्यूज में आपका स्वागत है, आज की खास कबरों के साथ मैं हूँ सोनल, आएए देखते हैं कबर वस्तार से राजेबर में स्वाइन फ्लू का कहर्शाया है, स्वाइन फ्लू पर काबू पाने में बड़ोदा महानगर पालीका का आरूग्य प्रसासर लगाता निस्वल साबित हो रहा है इस मामले में माझलपूर की मिनिसिपल काउंसिलर शिराग जवेरी ने मुख्य प्रधान को पत्र लिक कर व्यथा व्यक्त की थी नागरिकों का स्वास्तिय अच्छा और सिहत मन्ध हो इसकी जिम्मदारी सरकार के साथ सार। स्थानिक स्वराजय संस्था यानि की कॉर्पोरेशन की भी है लेकिन यहाँ अनुपती हो रही है कि लोगों की सिहत के साथ कॉर्पोरेशन लापरवाईयों का वलन अपना रही है पिछले कई समय से चिकनगुनिया और स्वाइन फ्लू जैसे बैमारियों ने राजय बर में कहर फिलाया है जिसे बड़ोदा में भी कई लोगों की चानली है आकडों की बात की जाए तो गट साल से इस साल बैमारियों से पिडित मरीजों की संख्या बढ़ रही है और बैमारों से पिडित मौत की संख्या में पे और भी इजाफा हो रहा है यह चिंता का विशय है बेकाबो बैमारी सहरी जनों को अपनी जपेट में ले रही है और प्रसासन लगातार निस्फल साबित हो रहा है स्वाइन फ्लू और चिकन गुनिया जैसे बैमारी से जनवरी से अब तक 83 लोगों के पॉजिटिव रिपोर्ट दर्ज होए है जिन में से 10 लोगों की एक ही महीने में मौत होई है इस विशय में प्रसासन गंबीरता दिखाते हुए कोई ठोज कदम नहीं उठा रहा है या मौत के आँक देखकर हम अंदाजा लगा सकते है आज मुनिसिपल काउंसिलर शिराग जवेनी ने सीम विजे रुपानी को पत्र लिख कर चिंता जटाते हुए इस मामले में प्रसासन की दिन्दा की थी और जल्ध ही कोई एक्शन लिये जाने की मांग की है करवा मां उती नथी निर्दोस मानागरी को वजारे ने वजारे रोग चाड़ा जिन्द शपड़े रहा जे तारे में मुख्य मत्रेश ने भी याथ कराई थे कि में उगनी साथ बेहजार सत्तर अने चार एक बेहजार अड़ाना रूदी सरकार में पत्तरा लखी ने चेतन लिये आपी है ती कि वजदरा सेहर अत्तारे खूब भेंग गडिते रोग चाड़ा में शपड़ा वानुँछे इवी हमने सक्येदा देखे रही जे काराण के रूदी तंतर बिलकुल खलास थाई गिलूँछे बिलकुल बुरूत पाय थाई गिलूँछे अने हमा निर्दोस नागरी को खु कि वजदरा सेहर निर्दोस नागरी को खुब खुब खुमता हुए तारे बहु घंबीर ताची आपरस्टन ने उकेलवानी जरूर शे शरकार सेहर नुँँछे नहीं आउँ जोए सरकार शेन अधीकारी आवा जोए तमाम कामों बाज़ वासुए मुक्ई सेहर ना गुजरास सरकान ने मानिय मुख्य मंदिर ने पत्रा लेखो जे, लेल ने को अपी आपी जे, कमीशन ने इस्ट्रेक्शन आप्पाम आवे, कि स्रबधा काम बाजुम की लुपोनों अरोग्य जाड़ावनी सवुची पहली फरज पूरी करे, इभी मानि मानि वागने से. राजेबर में आरोगे करमशारी अपनी कई मागों को लेकर हर्ताल पर उतरे है, जिसके तहत बड़ुदाजलावनी से. पंचायत में भी आरोगे करमशारी ने रामदुन की थी. आरोगे करमशारी महासंग प्रेरित आजना वड़ुदाजलावनी से. करमशारी मंदर ना 550 करमशारी माशील पर उतरे है, अमारी परतर मांगणी होने कारणे हमें माशील पर उतरे है. पानिकेक पुलीस ने चंद घंटों में ही गिराफतार किया है और सभी को पुलिस स्थाने में मुर्गा बनाया गया. मेरी इफागत अली अकबर अली शेक में मुर्गा बनाया कोकड को कोकड को कोकड को आज के बार माथागुट नहीं करूं. में उसेन खान उर्फे बाम में आज सेया मुर्गा बनायाूं कोकड को कोकड को को कोई परकार की मगज मारी या कोई परकार की कोई भी फालतू जिननी करूंगा अस्ते. में अब जल्खान उर्फे अन्नू उसमांगान पठान आज ती कुकड को बनी गवाजू आज पती कोई जगलो नहीं करूं. कुकले को, कुकले को, कुकले को. हुँ सहरू पद्जु लभीप खन पठान आज सी कुकड को बनी गवाजू. में तान्व गल् सिर्फान ही बतननो दो आज के वाज़ंहें भीप खने गवाजय। ब्रदाशेर वाकोडिया रोड पर दक्षिन ब्राममनी से रचुरान का सोभारम माननी अधारास पिस्त्रीम अधुबै स्रिवाष्त्तव के द्वारा की आगया था शहर के वाकोडिया रोडस ते द्वरंदावन हाइट्स में नई रेस्टोरन का सुभारम किया गया दक्षिन ब्राम्मीन देश्ट आफ साउथ इंडियन द्वारा शहर में यह तीसरा आउटलेट शुरू किया गया है जिसका शुभारम वाकोडिया धारा सब्य श्री मदुबाय श्रीवास्तो द्वारा किया गया था हर बार की तरह इस बार भी सुभारम के पहले दिन संचालको के द्वारा सोच इतने गरीब जरूरत मन बच्चों को बोजन करवा कर इस रेस्टोरन के शुरूआत की गई थी आजे हमाराज कंप्लेस मा विंदराबाज आइस मा बेंगलोर मा रेवासी रेवासी गुजरात मा ने वड़ोद्रा मा तीजी साओध इंडियन रेस्टोरन नू दक्सिन ब्राम्मनी खोल्यू थे बदल यमने हो हाउकारू थे अनने मने बोलाया उत्गरन करवा थे बदल भी आउकारू थे आविश वांगियों जिया हिया चाल से चालवा निछे यहनु कारण यही चेके उपर तन ठेटर होचे आजू बजू बदू बदू बभस्ति होचे एनना कारण चालचे वी अमारी भावना थे आजे आवा बेंगलोर वासी यह वड़ोद्रा नाता पर बेंगलोर नात रहाचे ने वड़ोद्राम पाचा पर ताहीने साओध तेवनु सारू चाले आंने आजिर वातों आपो चुँ शाते-चाते हुं आप सोवने मेडिया वराने वी अविल्ण दना आपो चुके नवा वरस्त के थे एको जे 1990 भी चालो थेको जे कि 2021 चुटनी ना अंदर चंसत नी चुट टिकीट में मांगनी करी चे अने मने आपसे असा चे राम मंदिर के मुद्दे पर दर्मसंसत का समर्थन करते हुए अच्सामाजिक कारेकर डॉक्टर जियोतिनाथ बाबा ने इस विशय में विश्रूत माहिती दी थी एक अभी पूरे भारत वर्ष में हिंदू समाज के लिए यानि जो त्राणवे से चौराणवे कराओर लोगों को इफेक्ट करता ऐसा मुद्दा जो कोई है तो राम मंदिर का है राम मंदिर की कई हकीकतों से हमको जानकारी होना बहुत जरूरी है अभी जो कंडिशन चल रही है कुम्ब मेला चल रहा है और कुम्ब में दर्मसंसद बिठाई गई दर्मसंसद वो होती है जिसको जगतगुरु शंकराचारी प्रमुक्सान पे बैठके उसको आयोजन करते है यह दर्मसंसद हुई और दर्मसंसद के अनुशार एक फैसला लिया गया और वो फैसला ऐसा है कि 21 तारीक को आयोध्या में जाके राम सिला का पूजन करके वहाँ लहां पे खातमुरत किया जाएगा यानि रामा मंदर बांधने की एक हिंदु धर्म की और से धार्मीक नेताओं की और से या तो धर्म के करता हर्ता की और से जो संत लोग है उन लोगों की और से एक आयोजन किया गया कि यह पूजा हो वे मंदर का बांध्याम चालू हो व proceed चल्दी से आज जगत की अंदर सबसे बड़ी वितमड़ा यह है कि बहुमती देशों में जहाँ बहुमती लोग होते हैं उनकी सुनने में आती हैं यहाँ कोई ने कोई जासे से आई हुई सब सरकारे बहुमती समाज को सुनने को तयार नहीं है आम दोर पर देखा गया है कि लगुमती लोगों को जदा से जदा प्रोसाहिज किया जाता है भार्चे जंता पार्टी को हिंडू हिट की सरकार समझки लोगों ने बहुत मत दिये पौने पांस साल बिज गए पौने पांस साल में कोई ये सरकार ने भी आजा देश नौला की हिंदु धर्म के लोगों का अपमान किया अवहल ना की ये देख कि संत्र लोगों के दिल में बहुत बड़ी तिराड उत्पन हुई और इन लोगों ने अपना स्टेप अपनी रिस से उठाने का चालू कर दिया अभी सब लोग देते हैं सब पार्टिय जासा देती है सुप्रीम कोड का सुप्रीम कोड का जो माननी ये सुप्रीम कोड के चीफ जस्टिस साब ने पहले ही ये रिंग में एक चीज बता दी थी कि राम मंदर इतना अहम मुद्दा नहीं है कि जिसके लिए हम डे टू डे हीरिंग करें ये कोई इतना लोगों से यानि इन लोगों के मतलब से दर्म इतनी बड़ी बात नहीं है और बातें बहुत जरूरी है ऐसा कहना इनका था अभी एक तरफ से हम ये बोल रहे है डे टू डे हीरिंग होगा जबी जबी तारिक आती है तबी कोई न कोई लफरा निकलता है और तारिक पे तारिक तारिक पे तारिक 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 तवारिक बन जाती है ये तारिक की तवारिक वहां तक बनी कि राम मंदिर का मुद्दा लोगों के दिमाग से निकल गया और इतना निकल गया कि लोग आज त्राहिमाम हो गए कि हम सनातन धर्म के एक अराज्य देव राम की एक मंदिर मनाने के लिए हमको तरपना पड़े और जहां पे भार्चे जन्ता पार्टी का राज यानि एडी से चोटी तक नीचे से उपर सब जगा पे इनका राज हो और फिर भी राम मंदिर मनाने का लाले पड़े ये बहुत दुख की बात है सुप्रिम को ठीक बात करते हैं तो हम तो ये बोलते कभी कोई पक्स प्यार देता है कोई ये पक्स प्यार देता है कोई वो पक्स प्यार देता है तो मैं एक बिंति कर की थी मगर वो अध्यादेश न लाने दिया गया आज वो अध्यादेश के बाद में आज तक राज़ की लेवल पर किसी ने कोई कुशिश नहीं की सब ने राम पे नाम पे अपने रोटिया से की सब ने राम के नाम से अपने कुकर चलाए और बस यही एक और बागी है ऐसा ही चलता रहा तो 2024 का इलेक्सन आएगा तो भी राम की ही चर्चा करते रहेंगे यह ना हो इसके लिए संसंतल का एक संकल्प है और वो संकल्प के साथ सब हिंदु जोड़े ऐसी मेरी मेरी और से प्रार्थना है सनातन धर्मनोरागी और वासियों को राम मंदिर के मुद्दे पर संकराचार्याजी के धर्मा आदेश के विशय में विश्तुरत माहिती प्रदान करने के लिए शेहर में पत्रकार सम्मिलन का आयोजन किया गया था द्रीपिटा देश जगतगुरु संकराचार्या अनन्त श्रीव भूशित स्वामी स्वरुपानन सरस्वती जी महराज के अध्यक्ष्थान पर आयोजित की गई परम धर्मसंसद में राम मंदिर के मुद्दे पर नियाई पालिका के विलम तथा सरकार की उपेक्षा को ध्यान में रख कर एक दर्मादेश किया गया है दिनांक 21 फरवरी 2019 को संकराचार्या जी के साथ अयोध्या के लिए कुछ कर राम जन्म भूमी पर राम मंदिर का सिलाम्यास किया जाएगा इस मामले में आज श्री सनातन वैदिक धर्मानुरागी ट्रस्ट के द्वारा पुझे गुरुदेव ब्रह्मलीन श्री चंद्रशेखर पंडित जी के नवास्थार सीवो हम पर पत्रकार समेलन कर विश्त्रुट माहिती प्रदान की गई थी वी पिठा दी जगत गुरु शंक्राचारी नी धर्पकड करवामा आवी थी औने एमने जेल मा राखवामा बन आव्याता औने 30 एप्रिल उगणी सो नेवना दिल से एमने धर्पकड करवामा आवी थी एटले आजे ज विचार आव्यो एवना थी बिजे वस्तु के हजी तो 6 मैना निवार छे कदा 5 मैना निवार तो छे जिलक्षन माटे ए पहला पण जैरे वाराणसी मा नवेंबर मैना मा धर्मसंसग योजाई प्यारे जुओ आचारी श्रीक के कोई पन जे धर्माचारी आथो धर्म गुरु होई छे ए शांती अने सदभावना समाज मा रहे एना माटे काम करता होई छे अने साथे साथे धर्मनी सत्ता अथो धर्म जड़वा एना माटे पन काम करता होई छे पमे कोई माना से आजे सत्ता मा आवे ने काले तो मैं मंदिर बनावसे इवी आशा ना रखी सको प्रथम दिवस्तो सरकार नी आलोच ना प्रस्ताव मुखवाम आवियो कि अमे सरकार ने पहला तो आगा करिया सावधान करिया जो आचारियनु काम पहला सावधान करवानुँँँचे सावधान करिया पछी पन जो वात बहार नथी आवती त्यारे विरोध करे चे एटले सावधान करिया सरकार नमानी एटले हवे शंकराचार निड़ाय आपके हो कि 21 फेरुवारी आपड़े शिलाम नियास करी सूँ और अजोधा तरफ कुछ करी सूँ राम मन्दीर माटे तमाम शंकराचार हो एक साथे एटले अयोध्याना राममंदिर ना विशय मां जोतिश पिठा दिश्वर शंकराचारी या स्वरूपा नंदजीज आगड़ पड़तु काम करसे विजा शंकराचारी नो समर्थन के सपोर्ट न थी विवाद छेज नहीं एमनू पड़ समर्थन छेज परन्तु आ करे छे अत् शक्ता लाग से त्यारे जोड़े आउसेज धर्मसंसद विश्वहिंदू परिशद द्वारा पन थाई अने परम धर्मसंसद शंकराचारी निया जक्षतामा थाई अब ये धर्मसंसद थवारा कारणे लोको क्या कनफ्यूज होए उपण बने बैली वस्तु धर्मसंसद बोलाववानो अधिकार मत्र शंकराचारी नो अत्वा धर्माचारी नो छे जे विश्वहिंदू परिशद द्वारा धर्मसंसद नामे अधिविशन के संबेलन थयू एमा एकपण शंकराचारी एकपण रामाणुजाचारी एकपण वल्लभाचारी एकपण निम्बारकाचारी नी उपस्थिती न थी अर्थात मत्र पॉलिटिकल स्टंट करवानो राममंदिर उपर कोई निर्णै नहीं लेवानो और छेल्ले पहला सरकारबन से पच्छी मंदिर नो विचार थशे आउस्टेटमेंट अपपणू और येवो प्रस्ताव पारित करिने त्यां यगननू अयोजन करवू आ बद् चाहिना ज़ी बाजु, शंकराचार निया ज्यक्षता मा जे परमधार्म संसद थै, येणे एक मते उज्यारे एक मते आने परमधार्म संसद बोलुछू त्यारे येणी विच्षे पन समझी लेवा जेवी चे, भारत भरना पांसो तेहताली संसद यय मतविस्तार मा थी 11- छेग फिट। सब्सक्राइब परिशतना तेरे तेर अखाड़ावे शंकराचारे नू समर्थन करिए अने साथे इंदू प्रजा जोड़ा शे अने शिला नियास कर्षे सिनोर तालुका के सादली गाउं के पास उतराज गाउं में अफरन की खटना सामने आई है उतराज गाउं के परप्रांत ये परिवार की साथ साल की बच्ची के अफरन से पूरे गाउं में संसनी बच्ची है मध्यप्रदीश के एक परिवार की साथ साल की बच्ची को अंजान अपरन करता अपरन कर फरार हुआ शिकायत बच्ची की माता ने साधली आउट पोस्ट में दर्ज करवाई थी जिसके तहट पुलिस ने जाच चुरू की है बड़दा एसपी तथा डबोई डिया एसपी ने मामले की गंभीरता को परकते हुए तुरंत ही जाच के ओडर जारी किये है प्राप्त माहीती के मताबिक जब इस परिवार के मुख्या यानि के बच्ची के पिता मजदूरी के लिए घर से निकले थे और उसके बाद उसकी माता भी अपनी तीनों बच्चीं को घर पर छोड़कर मजदूरी के लिए गई थी उस दोरान कोई अंजान शक्स गर पर आकर सबसे बड़ी 7 साल की बेटी रिंकू को बिस्कुट दिलाने की लालश देकर बाइक पर बठा कर फरार हो गया था जब माता वापिस लोटी तब दोनों छूटी बच्चीयों ने मा को बताया कि बड़ी बेहन डिंकू को कोई अंजान शक्स गाड़ी पर बठा कर बिस्कुट दिलाने के लिए ले गया है जो अभी तक लोटे नहीं है यह बात सुनकर माता के पैरो तले से जमीन खिसक गई थी वह तुरंथी सागली आउटपोस्ट पहुंचे थे और सिकायत दर्ज करवाई गई थी दिन दहारी साथ साल की बच्ची के अफ़रन से पुलिस प्रसासन भी एक्शन में आ गया था तुरंथी बड़ोदा एस्पी तरुन दुगल दबवई दिवाई एस्पी केवई सोलंकी एसोजी पी आई करमूर सर समेत के सभी बड़े पुलिस अधिकारी गटना स्थल पर पहुंच गये थे और जांच का दोर तेजी से शुरू कर दिया गया था सिन्योर पोस्टे खाते एक रिंकू बेन भील नामना साथ वरस नी बाड़की नो फरान थाएल छे कोई बाईक चालक जानिया तेने लई गयेल छे ते सबबे तेनी माता काडी बेन जे मूड एमपी ना रहवासी चोहली ना अने चेला त्रेस वरस्ती मजूरी अर्थे अतरे गुजरात मा सिन्योर खाते आवे छे हमना चेला बेन दिवस पूर्वे जहिए आवे था आबानाव बने लो छे त्रण दिकरी छे दमनी अने ते बाईकी एक साथ वरस नी दिकरी नो अफरन थाएल छे सदर बाबत अमें जिल्ला मा नाका बंदी अलग अलग जगिया है गुठी दिदेल छे हमारा स्थानिक लोकल अधिकारियो तेमाज लसीबी एसोजी तेरोल फरलो स्कोर अने हमारा डियस्पी साइब निस उतना मुझे पुरी रात कडाकी की ठंड में यह पुरा परिवार बच्ची की राह में पुलिस चौकी के बाहर ही इंतजार कर रहा था करन में चौकार कर दोका कर दोकारियो विश्कुट्स उलदा तेन पुरा तेन पुरा चौकी के बाहर ही इंतकर ऑखादी पहले मटी शोक्रीयो विश्कुट्स खाई लदी तेन मद चौके प्से मुत्रसाइकल पर चोकरी अंगे बेड़ी लिए इस अरली बजु आई है अमने के इतना खबर बढ़ी था? कि पशीप पहले चो हम के अतिन खेतर से आया ते ना नी चोकरी की दू कि मुत्टी चोकरी नो लेगिया पुलिस ने अपनी आठ टी में तयाग की है बच्ची की खोज में पुलिस प्रसाइसन के मताबिक इस बाइक चालब को साधली गाउं के पास एक सिसी टीवी कैमेरे ने कैत किया है अब इस सिसी टीवी फुटेज की आधार पर पुलिस ने चांच का दोर आगे बढ़ाया है रिजवान आड़त्या फाउंडेशन के द्वारा पाउनियर स्कूल में बालमेला आउजित किया गया था जिसमें साला के 220 बच्चों ने हिस्सा लिया था इस मेले का मुख्य उतेशिय बच्चे को वविद खेल के जरीए शिक्षन का महत्व समझाना तता बच्चों में राष्ट्य जवरुति लाने के लिए किया गया था वेश्ट में से बेश्ट बनाने की प्रवरुत्ती में भी कई बच्चों ने हिस्सा लिया था साला के शिक्षक तथा रिजवन आड़त्या फांडिशन की कर्मचारियों ने मिलकर इस कारेक्रम को सफल बनाया था ऐतो बिद्यारत्या फांडर राश्ट्या फांडर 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 सुरेंद्र नगर जिले में फर्ज निभाते आरोगे करमशारियों ने एक दिवश्य हर्ताल का एलान किया है आरोगे करमशारियों को ग्रेट पे दिया जाए, महिला परपर्ज हिल्थ वर्कर की मांगों को पूरी की जाए ऐसी कई मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शित किया जा रहा है इस विरोध के साथ साथ मानवी अप्रिगम व्यक्त करने के लिए जिल्ला पंचाथ दफ्तर में ही ब्लड डॉनेशन कैम्प का आयोजन किया गया था इस ब्लड डॉनेशन कैम्प में बड़ी मात्रा में करमशारियों ने रखतदान किया था सब्सक्राइब ग्लक्राइब ज़्यक्त किया बहा है अपने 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 लडिये चे नर्मदा जिला के विविद कैडर के आरोगे करमशारी आज माज सेल पर उतर है जिला के पांच तालुका के 450 से ज्यादा करमशारी माज सेल पर उतर है और इसका रचनात्मक विरूद प्रदर्शित करते हुए रक्तदान केंप का आयोजन किया गया है रेड क्रोस सोसाइटी नर्मदा की सैयोग से जला पंचाद नर्मदा में यह केंप आयोजन किया गया था 50 से ज्यादा बोटल रक्त आरोगे करमशारियों ने समाजवाजी कारिया में दान किये थे महा संक्त्वारा प्राइत आरोग्या करमाचारि परतर प्रस्ट निवारन अनवी वे रामदोन सच्ट ब्यान अने ब्लॉट डोणेट कर्वामा आयोजन करेलू छिए जेनी अंदर जे ब्लोड डोनेट करे ती वस्तु अमें सगर्म माता उने गरीब दर्दियों ने कामला गेटला माटे आ वस्तु नू आयोजन करेलू छे अने एक सरकार सामें प्रतिक आत्मक विरोध सरकार सामें नोधायल छे जुनागड में संदी समाज की जिला कारोबारे बठक का आयोजन किया गया था जुनागड के चिताखाना चौक में जुनागड जिला संदी मुस्लिम समाज की बठक जिला संदी मुस्लिम समाज के प्रमुक हुसेन भाई जाला की इध्यक्सता में हुई थी इस बठक में समाज को संगटित होकर एक होने की हुकार की गई थी बैठक में जिला के तमाम तालुकाओं के तै किये गए नामों की कारोबारी की गुष्णा की गई थी साथी आगामी दिनों में जिला समाज महा सम्मेलन के आयोजन के विशय में भी चर्चा विचारना की गई थी जे जुनाकड जिला संधी मुस्लिम जमाद नी जे चल्ला 3 मेनाची मेनाज करी ने जे 10 तालुकाणों प्रवास करी आजना रोज बद्धा एड़ोग कमिटी ना सब्यों ने बोलावी ने जुनागर जिल्ला नी संजी मुश्लिम जमात ना कारोबारी सब्यों उप्रमुको मंत्रियों खजांचियों नी निमुन गाजी अपेल छे आनू संदाने चिताकाना चोक मा एक मिटिंग करी ने अगामी दिवसमा टूक समय मा जुनागर जिल्ला नू मुटा मोटू समयलन जुनागर शेयर मा करवा माव से राजेपाल उपी कोहली के अध्यक्ष्टा में गिर सोमनाच जिलाक के विरावल में ग्यारवे पदवीदान समारों का आयोजित किया गया था जिसमें देशबर के संस्कृत विद्वान उपस्तित रहे थे जिसमें डिलिट, पीएचडी, एमफिल, आचारिय, एमे, पीजी, डिसीय, बेड और बेड के विध्यार्थियों को पदवी एनायत की गई थी इस अउसर पर राजेपाल उपी कोहली तता संस्कृत भासा के विद्वानों ने देवबासा संस्कृत के जटन पर इवं भारत तेर दरोहर की सुरक्षा के लिए अध्ययन पर घौर फर्माते हुए पदवी प्राप्ति करने वाले सभी को सुपकामनाय दे थी इस पदवीदान समारों में तेर अध्यताओं को सुवर्न पदक चार अध्यताओं को रजत पदक एनायत की गई थे कुराट सो सतर विध्यारतियों को पदवी एनायत की गई फदक पदवी देते हैं यांत उनको हम जीवन में अपने कारणी प्रवेस करने से पहले उनको पदेश देते हैं कि किस प्रकार प्राप्त उपाथी का सत्व बाहर करें समाज की कल्यान के लिए अध्यवकाष्ट में सर्वथा इसका फोजो करते हुए आगे बढ़ें इसके लिए यहां दिक्षांद समारों का आजन होता है यह आज का इसाब सब कितने विद्याथियों को पर्वी एनाइज हुई और गोल्ड मेडल में 19 हैं और 870 विद्याथियों को उपाधी दी गई उनको नियमानुसार जो उपस्चित होते हैं जो उपस्चित नहीं हो पात पाठ्थे क्रमों को मिला कर पूरे विश्व पूरे गुजरात में जितने महाविद्याले हैं संस्कृत महाविद्याले हैं सभी के विद्यार्थि हमा आजिसी विद्याले से महाविश्व विद्याले से संबध्ध हैं यसलिए सब की डिग्र यहीं से मिलती है संस्कृत भाषा में क्या करेंगे? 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 संस्कृत भाषा में क्या क्या करेंगे? गाई है सरहदी वाउ थराद पंथक से निकलती नर्मदा कैनाल अब मौत का घाट साबित हो रही है थराद के डेल गाउं के पास आधेड उम्रके सक्ष के डूब जाने की खबर सामने आई है दो दिन पहले ही वाउ के देथली की चार यूतियों ने कैनाल में जानगवाई थी आधेड के डुबने की खबर मिलते ही लोगों की भीर जमा हो गई थी कैनाल के पास फिल्हाल पालिका की तीम के द्वारा आधेड उम्रके सक्ष को खोजने का काम शुरू कर दिया गया है सरहत पंथक में दो दिनों में छे लोगों ने जानगवाई है मेशागर जिला के तमाम आरोग्य विपाक के करमशारी एक दिवश्य मास सेल पर उतर है राज्य आरोग्य करमशारी महासंग के आदेश अनुसार राज्यपर में आरोग्य करमशारी एक दिवश्य हर्ताल पर उतर है जिसके तहद लुनावडा जिला पंचायत के पास आज मैसागर जिला के तमाम आरोग्य विबाग के करमशारी विरोध प्रदर्शन कर रहे है अपनी कई मांगों को लेकर अजसरकार विरोधी नारे लगाई गए थे और रामधुन की गई थी आज ममता दिन के तहद रशी करन के कारियों में भी बाधा पहुंशी थी सब यारोग्य करमशारी विरोध चताया था महा संगना आदेश मुझब आज रोज मैसागर जिला आरोग्य करमशारी महा मंडल द्वारा महा सील नो आयोजन करवा मा आवियोतू आजे 500 थी वधू करमशारी महा जोड़ा आया थे आज रोज ब्लड डॉनेट केम पची सफाई कारियकरम रामदून जिवा कारियकरमों करवा मा आया थे अने जो आगामी समय में सरकासी द्वारा अमारा प्रस्णों नो निराकरण नहीं करवा मा आवे तो हमें 15 तारिक थी और चपकस मुदत नी अड़ताल परपन जवात यार ची इसी के साथ ICB न्यूज में आज इतना ही कल फिर से मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ जय हैं अफिश बेकन लेकर आया है अपरेंटिशिप तालिंग योशना SSC, HSCP, पास्टूडेंट्स और ग्रेजिएट स्टूडेंट्स के लिए तालिंग ग्राफिक डेजाइनिंग वर्ग और ओडर एंट्री वर्ग पन निशुल हुव्याव साइट तालिंग दी जाएगी रोजगार के लिए रुची रख्टे युवाओ को खास नियोता 100% प्लेजमेंट साहाई नबे दिन तक मुफ्त तालिंग दी जाएगी साथी बड़ोदा के युवाओ के लिए खास मोका ओफिस बिकन में 250 वेकंसीज में ओडर एंट्री, डेटा एंट्री और ग्राफिक्स चौप के लिए कांटेक्ट करें ओफिस बिकन हरी बक्ती रानिश्वर बवन, अपोजिट रानिश्वर महादेव मंदिर वाश्ना भाइगी रोड SSEHSC पास और ग्रेजुएट युवाओ को पहला मुका आकशक पगार और इंसेंटिव पाने के लिए जल्द ही मुलाकातले ओफिस बिकन की ज्यादा जानकारी के लिए कॉंटेक करें 9638315550 और 9913349892